अस्सलाम वालेकुम बच्चों, मैं Rukhsana Parveen teacher UPS Rasripora. बच्चों अस Class 5th, subject Urdu. अस अड़हन अमि मज पोर्मुत, सबकुक उनवान ओस दोस्ती। पेज नंबर 35 कड़ियो तुम, 34 तम पोर्मुत, 35 पे परो आज। थोड़ी देर घूमने के बाद सब लड़के खाना खाने के लिए एक जगह जमा हुए। तۄہہِ पौरू पत्थ कुन कि यिम ٲسۍ एक्सकर्शन गमٕتۍ, यिमो बनाये टोली, यिमो कित पाठۍ फीर, यिम वٲتۍ पहलगाम, यह पौरू तۄہہِ सोरुے। दपान वۄنۍ ہسا गो कमے टाइमा तो बत्त खियन खतर गए सारी लड़कह जमा अक्सी जाय। यिथ पाठۍ तुम छुو गژھان टोली बना कर वातान छुو तुम जायہِ पेठ, पत्त छुو तुम बत्त खियावान, इथै पाठۍ बीठۍ यिम तہِ बत्त खियें। अहमद और नदीम ने भी अपनी टोली के साथ खाने की चीज़ें मिल बांट कर खाई। अहमद तो नदीमन त खे पन्नि अथ टोलि सत जमात सत पनन चीज़ और योर यह हसा यह बांटिख तो इकट्ठे करिख तो खियख। खाना खाने के बाद सब लड़के मुख्तलिफ अतराफ में सैर को निकले। बत वत येल्ल खियोख वथ सारी लड़कह तो लग तरफ, तरफ गो वाहिद, तरफुक जमा गो अतराफ, तो लग और योर प्रत तरफ तरफो तरफो फेरने, चक्कर करने। कुछ लेदर नाले के किनारे की तरफ चल पड़े, कह गए गए लेदर नालस कुन। कुछ बाजार की जानिब गए, कह लड़के गए बाजार, और कुछ लड़के जंगल की सैर को गए, कह लड़के गए जंगल सैर करने। अहमद और नदीम भी जंगल की तरफ निकल गए। अहमद तो नदीम गए जंगलस कुन। रास्ते में ऊंचे और घने पेड़ थे। वत मज वारियाह थद तो बेय घन कुल। इर्द गिर्द का नज़ारा बेहद खूबसूरत और दिलकश था। दपान अंद पक्युक नज़ार ओस वारियाह खूबसूरत तो बेय ओस दिलकश। अहमद और नदीम एक दूसरे का हाथ थामे साथियों को पीछे छोड़कर आगे निकल गए। अहमद तो नदीमन अख अक सुंद अथ अथस मज अथ त्रٲیِथ, सारी दोस्त पथ, तुम त्रٲیِکھ पथ यिम द्राय ब्रोंठ। इन्हें इस बात का ख्याल ही नहीं रहा कि वो घने दरख्तों और झाड़ियों में से गुजरते हुए बहुत दूर निकल गए हैं। तुमन रूद न यह ख्यालय, तुम अम कथ हुंद रूदुक न ख्यालय कि तुम द्राय वारियाह गन्यो कुलियो मज, गन्यो क्रीरियो मज वारियाह दूर। अचानक इन्हें एक खौफनाक आवाज़ सुनाई दी। अचानक बूझ यिमो अख खौफनाक आवाज़। जंगल की खामोशी में जंगल की खामोशी में जंगल की खामोशी ने इस आवाज़ ने दोनों को डरा दिया। इतने में अहमद को थोड़ी ही फासले पर एक रीछ नज़र आया। यीतसी कालस आव अहमदस थोड़ा दूर अख हापुत नजर। रीछ उनकी तरफ आ रहा था। हापुत ओस यमने कुन पकान। अहमद ने नदीम का हाथ फौरन झटक दिया और फुर्ती से एक पेड़ पर चढ़ गया। अहमदन ژھुन दस्ती दस्ती यम सुंद अथ नदीमन अथ यलह तो टुक खोजन अकिस तेज़ी सत फुर्ती से गो तेज़ी सत खोत अकिस कुलिस पे। नदीम ने जब रीछ को अपनी तरफ़ आते देखा तो उसके मुँह से चीख निकल गई। नदीमन ये वुच हापुत पानस कुन पकान तो अमिस द्राय ٲस किन अख चीख द्राय खोच। उसने अहमद को पुकारते हुए कहा, अहमद ओस यम कोर अहमदस क्रेक क्रेक तो वोन्नस, अहमद मुझे बचाओ। यह करान अहमद मे बचाव सा। मुझे पेड़ पर चढ़ना नहीं आता। दोपनस मे छुनऽ तगान कुलिस खसुन कह। अहमद पेड़ पर नदीम की बेबसी को खामोशी से देखता रहा। अहमद कुलिस पे बिहत नदीम यह बेबसी यह खामोशी सान वुछान। नदीम को घबराहट में और कुछ न सूझा, वो ज़मीन पर लेट गया। नदीम ये घबराव अमिस आव न बेय कहें समझा तो शोंग ज़मीनस पे। आँखें बंद करके अपनी साँसें रोक ली। अच करन बंद तो पनुन शाह कोरुन बंद। ऐसा लग रहा था जैसे वो मुर्दा हुआ, रीछ मुर्दा हुआ। युथ लोग कि खुदा रक्षिन जन ओस सह गुजरामुत, जन ओस मोमुत। रीछ ने करीब जाकर एक लम्हा के लिए उससे सूंघा और आगे बढ़ गया। यह गो यह हापुत अमिस नज़दीक अख रژھा हेतनस मुश्का वुश्का तो द्राव ब्रोंह कुन। थोड़ी देर के बाद नदीम ने वो आध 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 खुली आँखों से देखा। थोड़ा टाइम गो तो अडलिच अच मुज त्रٲیِتھ वुच नदीमन कि रीछ जा चुका है कि हापुत हसा छु गोमुत। उसकी जान में जान आई, तमिस ژाव नोव ज़ू ज़ेतहٕ। वो कपड़े झाड़ते हुए उठ खड़ा हुआ। तम वोथ थोद तो दुनिन पलव वलव दुनिन और अहमद की तरफ़ देखने लगा तो वुछान छु अहमदस कुन। अहमद की बेवफाई से उससे बहुत दुख हुआ। अहमद बेवफाई सत गो नदीमस वारियाह दुख। उससे ये तवक्का नहीं थी, तमिस ٲस नہٕ अमिस नश यह तवक्का कह कि अहमद मुसीबत की घड़ी में उससे अकेला छोड़ देगा कि अहमद त्राय मुसीबत विज़ नदीमस कुनुई ज़ोनुई। अहमद ने जब देखा कि रीछ जा चुका है, अहमदन येल्ल वुच यह गो हापुत, तो वो पेड़ से नीचे उतर आया और नदीम से कहने लगा। अम त येल्ल वुच यह गो हापुत, यह वोत कुल पे बोन तो छु नदीमस पृछान वनान, शुक्र है कि बच गए, शुक्र हसा छु अस बचाए, लेकिन यह तो बताओ कि रीछ तुम्हारे कान में क्या कह रहा था। तो मगर ژٕ वन तो मे हापुत क्या ओसुई ज़े कनस मज वनान। नदीम ने मुस्कुरा कर बोला, नदीमन त्रोव असनहना तो वोन्नस, रीछ मुझसे कह रहा था, हापुत हसा ओस मे वनान कि दोस्त वही है जो मुसीबत में काम आए। हापुत ओस मे यी वनान दोस्त छु सुई युस मुसीबत विज़ काम बकार यी। अमुक मतलब गो यह कि दोस्ती गि बड़ सोचित समझित करन, दोस्त आजमٲیِتھ गژھِ दोस्ती करٕنۍ, بیٚیہِ गो दोस्त सह युस मुसीबत विज़ बकार ई, अख अकिस वफादारी करन। लेसन मकलो असि, अस लेखो पे अमिक सवाल। शुक्रिया।